बच्चों, मेरा नाम दित्ती कर्शक है, मैं राज की महिला पॉले टेक्निक बीकाने में कॉस्टिम दिजाइनिंग एंड्रेस्मेकिंग में भाग में वरिश्च प्रवक्ता की पदपर का रहे थूं बच्चों, आज हम सर्पेस ओना मेंटेशन जो की हमारा प्रैक्टिकल विशे है, इसके माले मैं आपको में जानकारी देना चाहती हूँ और इसकी विशे में चल्चा करना चाहती हूँ, बताना चाहती हूँ की मशीन इम्रोईडरी करने से पहले हम अप्री मशीन को किस तरह स इस सिंपल स्वेंग मशीन के द्वारा हम इम्रोईडरी किस तरकार से करते हैं, इसकी संपूर जानकारी हम ठाक्ट करेंगी, देखिए बचों, अब होता यह है कि एक डिजाइनर के पास एक एक विशे के तौर पर मशीन होती है, वही मशीन जो की गार्मेंट को कंस्ट्रक् तो एक सिंपल स्वेंग मशीन से इम्रोईडरी किस प्रकार से की जाती है, वो हम इस विशे के अंसरबर जानके, तो सबसे पहले तो बच्चों, आप मशीन को तियार करेंगे, आप अपना धागा जो है, रेश्मी धागा, त्विस्टेर यान जो है, आप उसकी रीन यहाप की, दस नंबरी की, कपड़े के वजन के अनुसार आप नीडल का चैन करेंगे, यदि मोटे कपड़े पर आप एंप्रोईडरी करते हैं, तो 14 नंबर से ज्यादा, जैसे 16, 18 नंबर आधी नंबर की नीडल का प्रियोग करेंगे, साथ ही उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारा नीडल लगाने के बाद हमारा जो प्रेशर फोट है, उसको हमा टालेंगे यहां से, और हमारा जो यह स्टिच बार है, उसको पाँच नंबर पर ले आएंगे, उसको फ्री कर देंगे, फाइप नंबर पर हम अपना स्टिच बार को ले आएंगे, और उसके बाद हमारा जो उसको इस प्रकार से फ्रेम पर लगाएंगे जो मशीन इम्रोइडरी में क्या होता है जो फ्रेम का उल्टा साइड होता है वही राइट साइड होता है जैसे हम कपड़े को इस तरह से हम जो इम्रोइडरी करते हैं साधा रंत तो हम इस तरह से फ्रेम के इस रुख पर अपनी वह भी करते हैं लेकिन जब मशीन भप करて हैं तो जो हमारे फ्रेम का उल्टा-साइड होता है वह हमारा अजय मुख्या साइड होता है और इस को हमारा जो एक आग लागशा से % tips करेंगयह। इस तरह से हम इसको फ्रेम को लगाएंगे तो मैं सबसे पहले बच्चों आपको रणिंग स्टिच बताती हूँ अच्छा क्या केते हैं कि बच्चों एक बात आपका और ध्यान रखोगे कि जब आप मशीन स्टार्ट करोगे तो अपना हाथ जो है वो फ्रेम के आउटर साइड रहेगा कभी भी आप नीडल के पास अपना हाथ या उंगली को नहीं रखेंगे बच्चों क्योंकि ये सुरक्षा की दरिश्टी से अगर आप पास में रखोगे तो मशीन चलते चलते ना जाने आपके उंगली में नीडल ना चली जाए इस बाता का ध्यान रखते हैं हमेशा लिसा फ्रेम के आउटर साइड का पकड़ते हैं फ्रेम को मूव करते वे और पेरों से मशीन को चलते वे जो हैं वह निर्वान करसे हैं गures किसी भी नमूने की आनो को बनाने के लिए और बच्चों इस harus बच्चो इस तरह से जो है हम रणिंग स्टिच से किसी भी नमूने की भराई का काम भी जो है वो कर सकते हैं तो रणिंग स्टिच किस किस काम आई एक तो हमारे आउटलाइन बनाने के लिए और एक नमूने को भरने के लिए काम में आती है एक रणिंग स्टिच से हम जो है रा दा कि हुआए यह इह हैं टिस्टर यहां यह जो हमиляhst साथटे शेच के लिए बार डड़ा है इसको ह हमारी चरकार से करें जिस्टर डिए यहां गनले के लिए सका है थे बच्रक्रेश एयह तक में इसले स्टर्पाइस दीशितार करें घरुट misma पास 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 तुटलाना होता है यह हमारी यह हो तरह से इसमें साटनिस्टिश आप देखेंगे लिए को बार बार उठा करके एक-एक नीडल को पास पास इससे लेकर आणा होता है देखिए और बड़ी सुन्दर इसमें जो है वो स्टाल साटनिस्टिच बन करके आती है एकदम चिकनी स्मूध और देखने में भी बड़ी खुबसूरत लगती है बचों दिखती है ना आप लोगों को यह दिखिए साटनिस्टिच इस तरह से जो है वो साटनिस्टिच हम बनाते हैं जब हम लॉंग और शॉट की बात करते हैं तो बचों इसी साटनिस्टिच की तरह हम दो रंग का धागा ले सकते हैं और जब हमें लॉंग कर चलाना है धागा तो हम इस तरह से लंबा ले लेंगे और एक कलर का धागा लेकर के शॉर्ट स्टिच जो है वो जैसे हाथ से करते हैं वो बस सीधे-सीधे एक आप देखेंगे कि ऐसे में हैंडल को चला रही हूं विल्कुल धीरे-धीरे-धीरे-धीर या और जैसे कॉई भी आप कोर्ड ले लीजे या दोरी ले लीजे और उसको ना क्या कैते हैं आप उसपे कपड़े पर लगा नमुने के एनुसार उसको लगा लेंगे और लगाने के बाद लगाने के बाद उसको हम जूँह । ai हम qo करहती है है तक है इसको पहले एक होती हैं अपने हाथ से भी की इस तरह से उड़ी को रखके के द्वारा उसको इस हमारी कॉचिग कर देटे catholic here टिके बच्शों आप इना को एस थे और फिञर्टिम dw Joy को का था सब्सक्रीं कि बिखयो पास बिल्कूल उसी प्रकार जो है हम साटन स्टिच करते हैं इस तरहां से इस तरहां से दिखिएगा बच्चा कि ये डोरी बिल्कुल ना दिखाई दे हम इसको पास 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 साटन स्टिच के द्वारा एकदम इसको भर देते हैं इसको कहते हैं को कोडिंग करना या स्टिच कोंचिंग कोको कौच करकि अंग के दिवारा जो है को फिक्स किया जाता है एक होती है हमारी स्टिच होती है साटन इस्टिच में है हुआ यह है यह साटन इस्टिच यह है हमारी रेज़ साटने स्टेच दिए अब हमारी एक होती है तो हमारी कॉर्डिंग हो गई लिसको की हमने जो है वो साटने स्टेच के दुआरा बिल्कुल बराबर लाकर के उसको फिक्स कर दिया एक कहलाती है हमारी रेज़ साटने स्टेच को उसमें क्या करते है जैसी कोई नमूना है सबसे पहले इस नमूने पर रानिंग स्टेच कर लेते हैं और इसको रानिंग स्टेच से ही इसको नमूने को एक बार दूर दूर पुड़ा सा भर लेते हैं या पास-पास अगर आपको जितने रेज़ चाहिए उससे सबसें को पास-पास एक बार यह लेकों उसके बाद आप इस पर वह साटन स्टेच करते हैं वही साटन स्टेच करने का तरीका वही है कि आप नीदल को बहुत जैंटली उठाएंगे और जितने एरिया पर आपको टांका चाहिए जितना लंबा डांका चाहिए उतना आप दूर अपनी नीदल को वापस विल्कुल पास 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 जो है वो तांको को लेते जाएंगे इस तरह से जो साटन स्टेच तयार होगी वो थोड़ी उठीवी होगी पुरानी बेसिक जो साटन स्टेच है उससे थोड़ी सी उठीवी होगी इसलिए इसको रेज साटन स्टेच कहा जाता है देखते हैं आपको machine stitching, machine embroidery जो कहते हैं बहुती patient का, धहरे का काम है, लेकिन जब इससे garment पर अलंकरन किया जाता है, तो वो बेहत खुबसूरत लगता है, आज की समय की मांग के अनुसार आपने देखा होगा, हमारे कपड़ों पर, हमारे जो bags वगएना हैं, उन पर आपको जादा तर जो है यह कहलाती है हमारी raised saturn stitch, तो यह कुछ basic stitches हैं, जो आज आपने discuss करी हैं बचों, नेक्स्ट में मैं आपको typical embroidery जिसे कहते हैं, उसके बारे मैं आपको बताऊंगी, जिसमें की patchwork, applique work और बाकी शेश embroidery हैं, और साथ में आपको एक चीज और बताना चाहूंगी बचों, कि जब आप कपड़े को फ्रेम पर तानते हैं, तो उसको इतना टाइट ताने की जैसे एक डफली पर कपड़ा तना रहता है, उस तरह से हमारे फ्रेम पर कपड़ा जो है वो तनावा होना चाहिए, अभी मैं आपको दिखाते हूं, यह दिखिएगा बचों, यह है हमारी raised saturn stitch, और अब मैं आपको फ्रेम पर कपड़ा कैसे तानते हैं, यह बताते हूं, दिखिए ना, हमारी फ्रेम पर जो कपड़ा है, वो इतना टाइट होना चाहिए, कि जैसे उस पर से tapping की आवाज आए, इस तरह से अगर हम tap करें तो आवाज आए, तभी हमारी जो है वो Android V अच्छे से निकल करके आएगी और हमें खुबसूर्ती प्रधान करेगी और हमारा कपड़ा जो है वो अलंक्रत होता, आपको आशा करती हूं बच्चों कि यह बेसिक सिच समझ आई होंगी, Thank you so much.